भतीजे चिराग पासवान और चाचा पशुपति पारस के बीच ऐसा क्या हुआ जिससे भतीजा आज अलग थलग खड़ा है? इस कहानी के पीछे अपमान को मूल वजह बताया जा रहा है। चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी में फूट के पीछे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। इस दफे के बिहार विधानसभा चुनाव में हुए अपने अपमान का बदला लेने के लिए नीतीश कुमार ने अपने करीबी सांसद राजीव रंजन उर्फ लल्लन सिंह को यह कार्य सौंपा था कि वे पशुपति पारस के नजदीकी रिश्तेदार महेश्वर हजारी, जो रिश्ते में पशुपति के ममेरे भाई लगते हैं, उन्हें चिराग को सबक सिखाने का जिम्मा दें। बता दें कि विधानसभा चुनाव के दौरान चिराग पासवान ने नीतीश कुमार पर लगातार सीधा हमला साधा। वहीं पशुपति पारस, जिनका चिराग से शुरू से 36 का आंकड़ा रहा है, वे पार्टी में अपनी अनदेखी से नाराज चल रहे थे। उनका मानना था कि भाई रामविलास पासवान के निधन के बाद उनको राजनीति तो दूर परिवार में भी अलग थलग कर दिया गया था। रामविलास पासवान की मृत्यु के चार दिन भी नहीं बीते थे कि पारस ने नीतीश कुमार की तारीफ में कसीदे पढ़ दिए और उन्हें विकास पुरुष करार दिया। इससे चिराग पासवान इस कदर नाराज हुए कि उन्होंने पूरे परिवार वालों के समक्ष चाचा को पार्टी से निकालने की धमकी दे डाली। कहते हैं, जवाब में पशुपति ने कहा कि तुम भी समझो कि तुम्हारा चाचा मर गया, और पारस ने तभी से चिराग से बदला लेने का मन बना लिया। वैसे भी पारस के नीतीश कुमार से नजदीकियां किसी से छुपी नहीं है। पशुपति जब लगातार दो बार चुनाव हार गए थे, तब भी नीतीश ने उन्हें विधान परिषद का सदस्य बनाने से पहले मंत्री पद की शपथ दिलवा दी थी। सबसे पहले सांसद प्रिंस राज को साधा गया। उन्हें मनाने में इसलिए मुश्किल नहीं थी कि पशुपति पारस की पत्नी और प्रिंस राज की मां दोनों सगी बहनें हैं। नवादा के सांसद चंदन सिंह की नीतीश से पहले से निकटता बरकरार थी और चंदन सिंह के बीमार पड़ने पर नीतीश ने खुद उनके स्वास्थ्य की खोज खबर रखी थी। सांसद चौधरी महबूब अली कैसर जब लोकसभा चुनाव का टिकट पक्का नहीं कर पा रहे थे अपने लिए, तब नीतीश ने ही रामविलास पासवान से महबूब अली की टिकट के लिए पैरवी की थी। वैशाली के सांसद वीणा सिंह अपने पति दिनेश प्रसाद सिंह को विधान परिषद में लाना चाहती थी। सुबह नीतीश के साथ अपने संबंध ठीक करने में जुटी थी। सियासी शहमात के खेल में चिराग पासवान खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं, जहां भाजपा और उनके अपने परिवार के लोगों ने ही उन्हें धोखा दिया है। सो वे चाचा के घर इस बाबत गलतफहमियां दूर करने उनके घर पहुंचे तो पौने दो घंटे इंतजार के बाद भी भतीजे की चाचा से मुलाकात नहीं हो पाई। लेकिन चिराग को अभी और बड़ा झटका लगना है। माना जा रहा है कि उनकी पार्टी के पांचों सांसद कभी भी जदयू में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद जदयू के कोटे से पशुपति पारस केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं। अब अगर लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला लोक जनशक्ति संसदीय दल के नेता के तौर पर पशुपति पारस को मान्यता दे देते हैं तो चिराग पासवान की लोजपा के संसदीय दल के नेता के तौर पर मान्यता खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। बड़े सियासी खेल में चिराग पासवान सबसे बड़े लूजर के तौर पर अवतरित हो सकते हैं। चिराग की उम्मीद अभी भी पीएम मोदी से है कि वे उनका बेड़ा पार लगवाएंगे, पर पर्दे के पीछे भाजपा भी कहीं ना कहीं इस आग को हवा दे रही है। बिहार प्रदेश भाजपा ने इस पूरे मामले से पल्ला झाड़ते हुए कह दिया है कि अपनी पार्टी में टूट के लिए चिराग स्वयं जिम्मेदार हैं।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।